अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. तो आज मैं नहीं बल्कि मेरी मामा आपको अपनी स्पेशल seekh kabab बनाने की रेसिपी सिखाएंगी। बहुत सॉफ्ट और जूसी बनते हैं। चलें चलते हैं अपनी आज की रेसिपी की तरफ। सबसे पहले हमने सात सौ पचास ग्राम बीफ का कीमा ले लिया है कि बहुत बारीक चॉप हुआ हुआ है। अब हम इसमें एक एक टेबलस्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल रहे हैं। अब हम इसमें दो नॉर्मल साइज़ के प्याज अच्छी तरह से चॉप करके डाल देंगे। दो टेबलस्पून हरी मिर्चों का पेस्ट डाल रहे हैं। इसमें एक टेबलस्पून सूखे धनिया का पाउडर डाल रहे हैं। अब इसमें सौंफ और अजवाइन का पाउडर एक टेबलस्पून डालेंगे। अब इसमें डेढ़ टेबलस्पून भुना हुआ बेसन डाल देंगे।
这次我真的睡着了。
अब हम इसमें डेढ़ टेबलस्पून बादाम का पाउडर डाल रहे हैं। अब हम इसमें एक टेबलस्पून भुना हुआ पिसा हुआ ज़ीरा डाल देंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे एक से सवा चम्मच। इसके बाद हम इसमें एक टीस्पून हल्दी डालेंगे। अब इसमें एक टेबलस्पून लाल मिर्चें डाल रहे हैं। अब इसमें एक टेबलस्पून भरकर गरम मसाला डाल देंगे। अब इसमें दो टेबलस्पून घी के डाल देंगे। घी डालने से आपके जो कबाब हैं वो जुड़े रहेंगे। इसमें आधा टीस्पून बेकिंग सोडा भी डाला है जो मैं आपको बताना भूल गई थी। अब मैं इसमें दो टेबलस्पून लेमन जूस के डाल रही हूँ, जिसकी वजह से हमारे कबाब जो हैं वो बहुत जूसी बनेंगे। हम अपने मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमने अपने मिक्सचर को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब मैं इस पर क्लिंग फॉइल रैप करके इसको तीन से चार घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दूँगी। अब मैंने अपने मिक्सचर को फ्रीज़र में से निकाल लिया है। अब कुछ कीमा लेंगे और normal size के कबाब की शेप देंगे।
这次 我真的 睡着了。
हम सीखें नहीं इस्तेमाल कर रहे, बल्कि हमने कुछ वुडन स्टिक्स ले ली हैं जो कि बाज़ार से आपको आसानी से मिल जाती हैं। आप इनकी मदद से भी seekh kabab बना सकते हैं। ये देखिए हमारा एक seekh kabab तैयार हो गया। मैं आपके सामने एक और बनाकर दिखा देती हूँ। अब हमने फिर से कुछ कीमा ले लिया और इसका एक बॉल सा बना लिया और उसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, अच्छी तरह से जोड़ेंगे, जैसे आपके सामने ये देखें हो रहा है। अब हम स्टिक लेंगे और कीमे में डाल देंगे और अच्छी तरह से शेप दे लेंगे। इसको अच्छी तरह से प्रेस करें और जितना पतला करना चाहें कर लें आप। अब हमने इसी तरीके से सारे कबाब तैयार कर लिए हैं। अब एक सॉस पैन में थोड़ा सा ऑयल लेंगे और इसको शैलो फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इसको ग्रिल पैन ग्रिल भी कर सकते हैं ग्रिल पैन पे। देखिए एक कबाब मैंने आपके सामने डाल दिया। इसी तरह से बाकी सारे कबाब भी मैं डाल दूंगी।
这一次我真的睡着了。
flame पे हम अपने कबाब को शैलो फ्राई करेंगे और गोल्डन ब्राउन होने पर हम इनको निकाल लेंगे। अब एक बाउल में इन कबाब को डाल लें और पहले से गर्म हुआ हुआ कोयला रखें और उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालकर इसको ढांप कर रख दें। इसमें से बहुत ही अच्छी एक BBQ की खुशबू आ रही है। स्मोक देने से आपको बिल्कुल बाहर जैसा टेस्ट आएगा कि आपने बाहर से seekh kabab लाए हैं। अब मैं इनको डिश आउट कर लूँगी और हमारे seekh kabab बिल्कुल तैयार हैं। आप देख सकते हैं ये कितने सॉफ्ट और जूसी बने हैं। तो ये मज़ेदार से seekh kabab इंजॉय करने लगी हूँ। आप भी बनाएं और इंजॉय करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाइएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।